सब्सक्राइब करें मेरा चैनल सोपर टेकनोलजी लेटास्ट वीडियो के लिए बेल आइक उन दबाएं वेलकाम टो मैं चैनल सोपर टेकनोलजी मेरा नाम मंदीप दुड दोस्तो इससे पहले मैं BlueJeans के रिकार्डिंग वीडियो से अप्लोड कर चुक हूँ कि BlueJeans को mobile में कैसे install करने कैसे account create करने कैसे meeting link share करने दोस्तो इस वीडियो में देखने बाले है BlueJeans को laptop में कैसे install करने कैसे sign in करने कैसे meeting link share करने यह सबी देखने के लिए बने रहे हैं मेरी वीडियो के end तक दोस्तो ब्लूजीन्स को इस्टॉर्ड करने के लिए Chrome में टाइप करना है BlueJeans.com दोस्तो उसके बाद यहाँ पे वेबसाइट ओपन हो जाएगी BlueJeans की दोस्तो जैसे वेबसाइट ओपन हो जाएगी तो आपने यहाँ रिसोर्स पे क्लिक करने है उसके बाद आपने डाउनलोड पे क्लिक करने है दोस्तो अफ्टर अपको यहाँ पे ऑप्षिन बिलेगी जंप टू डेस्टोप, मोइल, टेबलेट, कलेंडर, इवेंट, इंटिगरेशन, कॉन्फरेंस नूब आपने डेस्टोप पे क्लिक करने है डेस्टोप पे क्लिक करने के बाद आपको उप्षिन बिलेगी BlueJeans for Windows तो आपने यहाँ डाउनलोड पे क्लिक करने है डाउनलोड होन के बाद शो इन फोल्डर पे क्लिक करने राइट क्लिक करके Run as administration पे क्लिक करने Yes पे क्लिक करने Do you want to create desktop shortcut? Yes, install पे क्लिक करने दोस्तो एप बहुत जल्दी install होगी है PC में एप का size बहुत ही light है About 26 MB एप ओपन होनके बाद आ रहा है Welcome to the new BlueJeans experience Okay, got it पे क्लिक करने How do you usually join meeting? Use computer audio और use phone audio तो आपने यहाँ computer audio पे क्लिक करने है Save and continue पे क्लिक करने है दोस्तो यहाँ पे options आ रही है Sign in, join as a guest, sign up दोस्तो अगर आप meeting को as a participant as a student जोइन करना चाहते तो आपने join as a guest पे क्लिक करने है और आपने यहाँ पे meeting ID, passcode and name डालके meeting जोइन करने है अगर आप host और याप teacher तो आपने sign in करने है sign in करने से पहले आपको sign up करना पड़ेगा जैसे हम sign up पे क्लिक करते है तो यहाँ पे website open हो जाती है दोस्तो यहाँ पे ATL की website open हो जाती है आपने list for free trial पे क्लिक करने है आपने यहाँ पे basic information फिल करनी है first name last name डालने के बाद आपने mobile number डालने है उसके बाद आपने company का email address डालने है दोस्तो company का name डाल देने है यह आपको डालना required है otherwise आप sign up नहीं कर पाऊगे उसके बाद I agree to term and condition पे क्लिक करने है उसके बाद send OTP की option आएगी तो आपने send OTP पे क्लिक करने है दोस्तो आपने Gmail open करने है जो Gmail हमने यहाँ पे फिल की थी दोस्तो जैसे आप Gmail open करोगे तो आपको यहाँ पे OTP रसीव होगा आपने इस OTP को verification के लिए फिल कर देना है OTP फिल करने के बाद verify पे क्लिक करना है आपने submit नहीं करना है यहाँ पे verify करना है आपका OTP verify हो जाएगा आपने submit पे क्लिक करना है दोस्तो आपके पे क्लिक करने के बाद आपके पास message display होगा Thank you, your order has been taken successfully It may take up to 24 hours for activation of little regions दोस्तो अकाउंट को activate होने के लिए 24 hours लगेंगे You will get an email upon activation दोस्तो आपके पास एक email में link receive होगा आपने वहाँ पे क्लिक करके अकाउंट को activate करना है तो आपने 24 hours तक wait करना है दोस्तो अभी हम यहाँ पे email को refresh करके देखते हैं दोस्तो हमारे पास यहाँ पे कोई भी email अभी तक रसीवनी हुई तो हमें इसके लिए wait करना पड़ेगा दोस्तो मेरे पास एक already account created है मैं उस account के साथ sign in करूँगा sign in username डालने के बाद आप next पे क्लिक करना है उसके बाद आपको password फिल करने की option आपने password फिल करने है दोस्तो आपका यहाँ पे bluezines में login हो जाएगा which calendar do you use google outlook neither तो आपने अपने accordingly set करके continue करना है you can connect to your calendar at any time okay got it दोस्तो आप को maximize करने के लिए आपने यहाँ पे click करना है आप maximize हो जाएगी दोस्तो टॉप पे option आरे है mute video की आप यहाँ पे click करके video को on off कर सकते हूँ microphone को on off कर सकते हूँ दोस्तो left side पे meeting के recording information शो हो रही है जो भी आपकी कोई upcoming meeting है कोई recent meeting है personal meeting information है अगर आप कोई meeting start करना चाहते हो दोस्तो bottom पे option आरे है meeting को join करने के लिए आपने यहाँ पे click करके meeting join कर सकते हूँ meeting ID डालना है, passcode डालना है दोस्तो अगर आप meeting link शेर करना चाहते हो तो आपने यहाँ link पे click करने है जैसी आप link पे click करोगे तो आपको यहाँ पे copied का message हो होगा आपका यह link है आपका यह meeting link है वो copy होगया आप किसी भी source के तुरू meeting link की शेर कर सकते हो अभी यहाँ पे मैं WhatsApp के तुरू link शेर करूँगा दोस्तो जैसी आप यहाँ पे meeting link पेस्ट करते हो तो आपकी meeting detail शेर हो जाएगी दोस्तो यहाँ पे meeting link शो हो रहा है और साथ में यह 1-2 से start हो रहा है 82 तक यह meeting ID है और end पे meeting passcode है दोस्तो अभी हम इस link के तुरू mobile से meeting जोइन करेंगे और फिर से हम meeting में विजट करते हैं दोस्तो mobile में मैं already app को install कर लिया है app को install करने के बाद आपने app को open करने है और allow करने है उसके बाद आपने उस link पे click करने है जो host ने आपको send किया है दोस्तो as a participant join करने से पहले हम as a admin meeting start करेंगे जैसे हम यहाँ meeting पे click करते है तो join with screen share only join with phone audio join with room system तो आपने यहाँ join with room system पे click करने है दोस्तो यहाँ पे option आएगी join with room system enter the pairing code display on your room system screen दोस्तो आपने यहाँ पे cross करने के बाद आपने यहाँ connect video पे click करना है add video करनी है और उसके बाद add computer audio पे click करना है और you are connected का message हो रहा है उसके बाद your video is off दोस्तो आपने फिर से video को on कर दिना है तो आपकी video वो on हो जाएगी तो अभी मैं participant phone से इस link पे click करूँगा जैसे हम इस link पे click करते हैं तो हमें blue jeans के through open करने की option आती है उसके बाद selected join पे click करना है यहाँ पे option आप रही है add audio and video dial in audio तो यहाँ पे add audio and video पे click कर रहा हूं उसके बाद option आरी है microphone को on off रखने की video को on off रखने की जैसे हम join meeting की गलिक पे click करते हैं तो यहाँ पे show हो रहा है connecting होस्ट के पास option आ रही है मुट वीडियो की, माइक्रोफोन को अन अफ करने की, शेर स्क्रीन की एंड लेफ्ट साइड पे option आ रही है capture meeting highlights, start recording and highlights आपने यहाँ पे क्लिक करना है, जैसी आप यहाँ पे क्लिक करते हो, तो recording has started दोस्तों यहां पर recording स्टार्ट हो चुकी है दोस्तो right side पर options आ रही है setting की जैसे हम setting पर click करते हैं तो यहां पर camera की option आ रही है आप यहां से camera चूज कर सकते हूँ अगर आपके PC में more than one cameras है and next option आ रही है microphone की आप यहां से microphone भी चूज कर सकते हूँ and speaker को choose करने की option आ रही है fit video to view आई जैसे आप यहां पर click करते हो तो video का साही चैही हो जाएगा always shows video and layout controls दोस्तो next options आ रही है mute audio on entry, mute video on entry disable entry and exist notifications meeting security की option आ रही है only moderator can share screen अगर आप यहां पर click कर देते हो तो participant screen share नहीं कर पाएंगे log current meeting यहां पर meeting को log करने की option आ रही है दोस्तो साथ में option आ रही है apps की जैसे आप यहां पर click करते हो meeting highlights, facebook live whiteboard, animation breakout session, upload and share video दोस्तो यहां पर बहुत सी options शो हो रही है next videos में हम देखेंगे whiteboard को कैसे use करना है, screen share कैसे करनी है दोस्तो next option आ रही है chat की आप यहां पर click करके chat कर सकते हो दोस्तो यहां पर chat everyone and अगर आप किसी particular person के साथ chat करना चाहते हो, आपने direct message पर click करना है and आपने उस participant को select करना है जिसके साथ आप chat करना चाहते हो दोस्तो next option आ रही है people's की आप यहां से participant को control कर सकते हो दोस्तो bottom पे मंदीप सिंग as a participant name show हो रहा है और top पे मंदीप सिंग name show हो रहा है as a host दोस्तो जैसे हम bottom पे click करते हैं तो यहां पे call detail show हो रही है तो यहां पे sending and receiving की regulation show हो रही है pin participant यहां पे click करके आप participant को pin कर सकते हो, जैसे मेरी already video यहां पे show हो रही है drop from meeting अगर आप यहां पे click करते हो तो participant को आप यहां से remove कर सकते हो दोस्तो next option आ रही है mute all की आप एक ही click में सभी participant को mute कर सकते हो and unmute की option आ रही है आप एक ही click में सभी participant को unmute कर सकते हो and next option आ रही है raise hand की आप यहां पे click करके raise hand कर सकते हो and lower hand की option भी आप यहां पे आ रही है तो everyone के साथ में option शो हो रही है active की यहां पे जितने भी participant active हैं सभी participant आपको यहां पे शो होंगे अगर आप इस box को close करना जाए तो अपने cross पे click करना है and हमें main screen पे भी option शो हो रही है दोस्तो यहां पे host को अपनी खुद की वीडियो शो होगी और साथ में आपको internet strength शो होगी साथ में शो हो रहा है microphone on आई जा off है दोस्तो जैसे हम screen share की option पे click करते हैं तो यहां पे control शो हो रहे है only moderator can share screen prevent share screen take over दोस्तो मैं next video लेके आँँगा की blue jeans laptop पे screen sharing कैसे करनी है और mobile पे screen sharing कैसे करनी है दोस्तो जैसी हम यहां पे PC से recording को stop करते हैं तो यहां पे stop recording की option आ रही है जैसी हम stop पे click कर देते हो recording and start तो recording stop हो जागी Mikrophone RealTek दोस्तो आप यहां पर अकाउंट सैंदो कराइए है दोस्तों meeting को end करने के लिए आपने end call पे click करना है एड उसके बाद आपने leave पे click करना है दोस्तों जैसे हम meeting को end करते हैं तो यहाँ पे view recording की option आगिया है जैसे आप यहाँ पे click करते हो तो आपको यहाँ browser में recordings open हो जाएगी दोस्तों browser से आप recording को play कर सकते हो अगर आप recordings download करना चाहते हो तो आप यहाँ पे click करके download कर सकते हो and आपको पास delete की option आ रही है जैसे हम यहाँ download पे click करते हैं तो जो हमारी recordings है वो download होना start हो जाएगी जैसे दोस्तों यहाँ पे 70 MB की recordings है जो जिसकी timing है 7 minutes and 23 seconds दोस्तों आपके PC में recordings save हो जाएगी दोस्तों blue jeans को use करने के लिए आपको सिर्फ 7 days का trial मिलता है उसके बाद आपको plan purchase करना पड़ेगा जिसकी detail में जल्दी अपने चैनल पर डाल दूँगा दोस्तों अगर आपकी blue jeans जा किसी other education app करेंड को रही है तो यह वीडियो के comment box में comment कर सकते है मैं आपके comment कर अप्लाई करूँगा thank you for watching please subscribe है channel for more technical updates